अभी रिसेंटली हमने कुछ नेकबैंड्स वगैरह रिव्यू करे थे तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ना boAt Rockerz 255 Pro Plus बहुत सजेशन मिला कि भैया तेरह सौ रुपए का Neckband है, आप इसके बारे में क्या कहते हो? मैंने कहेंगे क्या रिव्यू करेंगे तभी तो कुछ बताएँगे। सबसे पहले boAt Rockerz 255 आया, फिर 255 pro आया, देन लास्ट में हमारा आता है 255 Pro Plus, तभी हमारा किंग है। तो कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाएगा हमारे को जैसे boat के डब्बे आते हैं सारे। और भाई बेस्ट चीज, made in India by an Indian brand, feeling proud. And यहाँ पे हमारे को थैली में type A to type C cable मिल जाएगी, एक यहाँ पे बबलियाँ मिल जाती है कान वाली, यहाँ पे स्टिकर विकर मिल जाएँगे, और boat के ढेर सारे परचेजेस हमेशा की तरह मिलते हैं हमारे को। बिल्ड एंड डिजाइन से शुरुआत कर लेते हैं। बिल्ड अच्छी है भाई, यहाँ पे तेरह सौ रुपए के हिसाब से मतलब बढ़िया फुली फ्लेक्सिबल वाला Neckband आपको मिल जाएगा। एंड सेंटर में यहाँ पे फ्लैट वायर मिलती है, वायर की क्वालिटी यहाँ पे अच्छी खासी मिल जाती है हमारे को। जो बीच में हमारा Neckband है सारा प्लास्टिक है, boat वोट की यहाँ पे ब्रांडिंग हो रखी है बढ़िया। और ये हमारा मिडिल कंट्रोलर है जहाँ पे हमारे को बटन वटन मिल जाएँगे। एंड यहाँ पे हमारी टाइप सी चार्जिंग हमारे को मिल जाती है, और आगे से मिल जाता है हमारे को पूरा मेटल में, बाकी तो काजू से है कान में फंसाने वाले। और ये हमारे को यहाँ पे मैग्नेटिक वाला मिल जाएगा। और हाँ, प्ले पॉज वाला ऑप्शन नहीं मिलता, सिर्फ मैग्नेट वैसे ही अटकाने के लिए ना गले में। और जब बिल्ड बिल्ड की बात चल रही होती है ना, ऐसे एकदम कंफर्ट भी चेक कर लेना चाहिए। ओ वाओ, इसके अंदर आपको पैसिव नॉइज कैंसिलेशन मिल जाता है। लाइक फिट ऐसा है कि बाहर की आवाजें आपको सुनाई नहीं देंगी, मतलब वैसे सुनाई देंगी, नॉइज कैंसिलेशन काफी हद तक नॉइज कैंसिल कर देंगी। और यहाँ पे जो Neckband का वेट है वो सिर्फ थर्टी थर्टी टू ग्राम्स है, तो कोई खास इतना भारी नहीं है, बढ़िया पहन वहन के घूमो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। इसके अंदर हमारे को Bluetooth वर्जन 5.0 मिल जाता है। मैं 5.1 और 5.2 एक्सपेक्ट कर रहा था, बट यस यहाँ पे डुअल पेयरिंग के साथ आता है, आप एक साथ दो डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हो। और IPX7 Rated है, तो एक हद तक भीग जाए, पानी वानी की छींटे लगे, आप जिम जाते हो, स्वेट वगैरह हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड यहाँ पे हमारे को बटन कंट्रोल्स मिल जाते हैं जिसमें हम गाना प्ले पॉज कर सकते हैं, गाना चेंज वगैरह कर सकते हैं, और तो और असिस्टेंट भी ओपन कर सकते हैं ऑन द गो। तो कुछ भी अपना गूगल से बातचीत करनी हो, भाई साहब वेदर कैसा है, बहुत बढ़िया। और बाकी इसके बटन से आप क्या क्या कर सकते हो उसकी यूजर मैनुअल की फोटो में लगा दूँगा हर बार की तरह। एंड यस भाई, बिगेस्ट हाईलाइट बैटरी बैकअप। इसके अंदर आपको 40 आवर्स का बैटरी बैकअप मिलता है, बट 60% वॉल्यूम पर अगर आप सुनते हो, और वैसे भी 60 से ऊपर भाई बहुत ही कम लोग सुनते हैं, सत्तर अस्सी सौ पे तो कान कून बच जाएँगे भाई लॉन्ग टर्म में। बट स्टिल हाँ, वही अगर आप ज्यादा वॉल्यूम पे सुनोगे तो बैटरी बैकअप वेरी करेगा। एंड यस बैटरी बैकअप अच्छा है। और ये ASAP Charge टेक्नोलॉजी के साथ आता है, 10 मिनट आप चार्जिंग पे लगाओगे 10 आवर्स का बैकअप ये आपको देगा, फास्ट चार्जिंग।
और ये इसका माइक टेस्ट है इंडोर में, कुछ ऐसी क्वालिटी ये देगा, बिल्कुल शांत कमरा है, कमरे में ऐसी कोई दिक्कत नहीं, वही फैन एसी वाला सीन है हमेशा की तरह, शूट के टाइम पे चलाएँगे नहीं क्या। और कुछ ऐसी माइक की क्वालिटी आपको मिलेगी, तेरह सौ रुपए के हिसाब से जज करना और कमेंट में बताना कैसी लगी। आउटडोर में भी टेस्ट कर लेते हैं। और ये इसका माइक टेस्ट है, आउटडोर्स में कुछ ऐसी माइक की क्वालिटी मिलेगी। भाई साहब मैंने देख रहा हूँ बारिश हो रही है यहाँ पे, और अपना महँगा कैमरा लेके Neckband लेके बाहर आए हैं। मैंने माइक की क्वालिटी सुन ली थी पहले, मेरे को पर्सनली काफी सही लगी जिस प्राइस पॉइंट पे आता है। आपको कैसी लगेगी आप?
अब ये हमारा gaming वाला Neckband तो नहीं है, तो म्यूजिक के लिए हम इसको टेस्ट करेंगे डेफिनेटली। एंड यस, इसके अंदर आपको 10 mm के ड्राइवर्स मिल जाते हैं। अब देखो मेरा नंबरों से विश्वास उठ चुका है, कभी कम mm वाले बढ़िया आवाज देते हैं, कभी ज्यादा mm वाले अच्छी आवाज नहीं दे पाते। हम सीधा सुन के बताएँगे आपको। भाई साउंड क्वालिटी बढ़िया है, मतलब एक तो आपको लाउडनेस अच्छी मिल जाएगी, अच्छी खासी लाउडनेस है, मतलब आप पूरे 100% में नहीं सुन पाओगे, 60-70 पे सुनना पड़ेगा। बेस आपको इसके अंदर बढ़िया मिल जाएगा। ट्रेबल मेरे को थोड़े से कम लगे, लाइक जो हाइज होते हैं ना उसके अंदर थोड़ा सा आपको मतलब ऐसा लगेगा कि हाँ कहीं ना कहीं फ्लैट है, बट वो भी वही बात है जो गौर करके सुनने वाले हैं। ओवरऑल जो साउंड का पैकेज है वो बढ़िया है। एंड यस मिड्स वगैरह भी यहाँ पे बढ़िया मिल जाते हैं। मिड्स का मैं क्यों बता रहा हूँ, मूवीज वगैरह आप देखते हो, सीरीज वगैरह देखते हो तो उसके अंदर आपको डायलॉग्स वगैरह रियल टाइम सुनाई दे जाते हैं। एंटरटेनमेंट के मामले में जो इसकी लेटेंसी है वो सही है, gaming के हिसाब से लेटेंसी नहीं है, मल्टीमीडिया के हिसाब से सही है। और यहीं पे कंक्लूजन की बात कर लेते हैं। थर्टीन हंड्रेड रुपीज का Neckband है ये boAt Rockerz 255 Pro plus। तेरह सौ रुपए में डेफिनेटली मेरे को तो कोई दिक्कत नहीं लगी इसके अंदर। बाकी आपका क्या कहना है, वैसे तुम में से किसी लोगों ने सजेस्ट किया था ये रिव्यू करने के लिए, और आप कौन सा Neckband यूज कर रहे हो इसी प्राइस पॉइंट पे या यही वाला यूज कर रहे हो, तो अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करना, और लोगों के लिए हेल्प हो जाएगी। और कोई सजेशन, कोई क्वेरी, बाकी कुछ भी अगर आपको लिखना हो तो कमेंट सेक्शन भर देना। एंड इसके बारे में आपके क्या थॉट्स है वो भी बता देना। बाय करना हो तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां से बाय भी कर सकते हो। एंड बस आज की वीडियो के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।
Think you're something out of my nightmares, standing right there.